हेलो एवरीवन, welcome करती हूँ मैं आप सभी का अपने चैनल Labboo's Food पर। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी बहुत ही हेल्दी, टेस्टी और झटपट बनने वाला नाश्ता। तो आज हम बनाएंगे Dalia cutlet जो कि बहुत मज़े के बनते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर लिया मैंने एक पैन, अब उसमें डालते हैं दूध। तो यहाँ पर मैं दो कप दूध जो है इस पैन में ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पर मैंने दूध ऐड कर दिया है और अब हम उसमें डालते हैं दलिया। तो दलिया को मैंने अच्छी तरह से वॉश करके इसमें डाल देना है। तो यहाँ पर मैंने पौना कप जो है वो दलिया लिया हुआ है, तो इसे हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं और इसे पकने देते हैं जब तक कि ये सॉफ्ट ना हो जाए। आप दूध की जगह पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या आधा दूध आधा पानी भी आप ले सकते हैं। और आप अगर इसे भिगा दें, आपके पास टाइम हो तो दस पंद्रह मिनट के लिए आप दलिया को भिगा दें, काफ़ी अच्छा जो है रिज़ल्ट मिलेगा। तो यहाँ पर दलिया हमारी अच्छी तरीके से पक चुकी थी और ये देखिए ये बहुत ज़्यादा ड्राई हो चुकी है। तो बस हमें ऐसे ही रखना है। इसे ठंडा कर लेते हैं और लेते हैं एक बॉल और उसमें डालते हैं आलू। तो यहाँ दो मीडियम साइज़ के आलू लेकर मैंने इसे कद्दूकश कर लिया है, ये ऐड कर देते हैं। और यहाँ पर लिया हुआ है गाजर, ये एक छोटी साइज़ की गाजर है जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है, ये डाल देते हैं। और ये लिया मैंने शिमला मिर्ची, एक छोटी साइज़ की शिमला मिर्ची जिसे बहुत बारीकी के साथ मैंने चॉप कर लिया है, ये भी हमें इसमें ऐड कर देना है। और ये मैंने लिया हरी प्याज, तो हरी प्याज मैंने तीन ले लिया था, तीन जो डंठल होते हैं उसके डंडी वो लेकर मैंने कट कर लिया है, वो भी यहाँ पर ऐड कर देना है। साथ ही लेते हैं हरी मिर्ची, तो यहाँ पर तीन हरी मिर्ची लेकर मैंने कट कर लिया है, बच्चों के लिए बनाए तो हरी मिर्ची ना डालें। और यहाँ पर हरी धनिया डाल देते हैं और साथ ही डालते हैं अदरक। तो ये मैंने एक इंच का अदरक का टुकड़ा लेकर इसे ग्रेट कर लिया है। और डालते हैं इसमें आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर, चाट मसाला पाउडर वन टीस्पून और ये काली मिर्च का पाउडर वन फोर टीस्पून डाल देते हैं। लाल मिर्च पाउडर वन टीस्पून और नमक डाल देते हैं। नमक तो टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिए। और अब इन सारी चीज़ों को हमें मिला लेना है। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया। अब इसमें डालते हैं दलिया। तो आप देख सकते हैं कि मेरी दलिया कितनी ड्राई है। ये ज़्यादा ड्राई होगी तो उतने अच्छे जो है हमारे cutlet बनकर तैयार होंगे। तो अब इन इसे भी अच्छी तरीके से मिला लेते हैं, बट इसे चमचे से मिलाना थोड़ा डिफ़िकल्ट होगा तो हाथों से मिला लेंगे। और ये देखिए मैंने सारी चीज़ें मिला ली हैं। तो अब इसमें डालते हैं ब्रेड क्रम्स, क्योंकि बगैर ब्रेड क्रम्स डाले ये जो है बाइंडिंग नहीं होगा। तो आधा कप लिया हुआ है, बट ज़रूरत के हिसाब से इसमें डालेंगे जितना भी हमें ज़रूरत लगेगी। और अब इसे भी हमें अच्छे तरीके से मिला लेना है। तो इसमें थोड़ा सा और ज़रूरत है, इसमें थोड़ा और डाल देंगे।
तो ये देखिए मैंने इसका जो है अच्छे से मिला के इसका एक डो तैयार कर लिया है। तो बस अब हमें इसका जो है वो cutlet बनाना है। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेंगे और हथेलियों पर इस तरह से गोल करते हुए बनाएंगे। आपको जिस भी शेप में बनाना है आप बना सकते हो और अपने हिसाब से मोटा पतला आप रख सकते हो। तो यहाँ पर मैंने बहुत ज़्यादा मोटे cutlet नहीं बनाए थे, मीडियम साइज़ के ही बनाए थे। तो ये देखिए बस बिल्कुल इस तरीके से। तो इसी तरीके से मैं सारे cutlet जो है वो बना के रख लूँगी। तो यहाँ पर हमारे cutlet तैयार थे। तो अब मैंने लिया एक कढ़ाई और उसमें डाल दिया तेल। तो बहुत ज़्यादा तेल नहीं डाला है क्योंकि इसे जो है बहुत ज़्यादा डीप फ्राई हमें नहीं करना है। तो यहाँ पर मैं जितने भी कप हमारे cutlet इसमें एडजस्ट हुए मैंने उतने डाल दिए हैं। तो cutlet एक तरफ से ब्राउन कलर के हो गए थे तो इन्हें पलट लेते हैं, दोनों तरफ इसी तरह से सेक लेंगे। तो हमारे cutlet जो है वो दोनों तरफ से अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं, कलर भी काफ़ी अच्छा आ गया है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। और ये देखिए मैंने इसे हरी चटनी के साथ सर्व किया, बहुत मज़े का बनता है, आसानी के साथ बनने वाला और हेल्दी भी है हमारे बच्चों के लिए। आप इसे टिफ़िन में दे सकते हैं, सुबह के नाश्ते में बना सकते हैं या शाम के इवनिंग के चाय के साथ। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और मेरी वीडियो को शेयर।